नमस्कार। इस साल से देश के चर्चित कंटेंट creators को सम्मानित करने की शुरुआत हो चुकी है। 2024 के national creators award के लिए 23 creators को सम्मानित किया गया है। कंटेंट creators को यह सम्मान प्रधानमंत्री narendra Modi के हाथों मिला। इन creators को यह अवार्ड उनकी क्रिएटिविटी के साथ ही समाज को सजग करने जैसे मुद्दों के लिए दिए गए हैं और इनमें haryana के ankit baiyanpuria को best health and fitness creator के नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अंकित सोशल मीडिया पर Bharat की जो पारंपरिक और स्वदेशी वर्कआउट तरीके हैं उन्हें बढ़ावा देते हैं, इसलिए वो काफी फेमस भी हैं। 75 डेज fitness challenge को लेकर अंकित ने जमकर सुर्खियां बटोरी हैं और अंकित इस समय हमारे साथ जुड़े हुए हैं। स्वागत है आपका अंकित।
राम राम जी।
अंकित, उम्मीद है कि जिस अंदाज के लिए आप सबके पसंदीदा हैं उसी अंदाज में आप हमारे दर्शकों का अभिवादन भी करेंगे।
राम राम भाई सारा ने।
अंकित, थोड़ा सा मैं आपके अनुभव को समझना चाहूंगी, कैसा लग रहा है ये सम्मान हासिल करने के बाद और ये कितना अलग अनुभव रहा आपके लिए?
मैडम, मैं तो बहुत मतलब ग्रामीण इलाके का हूँ, तो मेरे लिए तो ये सब चीज नई थी और एकदम इतना फेम नेम सबने अच्छा लगा, पर थोड़ा सा नया था, इतना सब कुछ सोचा नहीं था। और फिर ऊपर तय Bharat सरकार द्वारा अवार्ड मिला तो हम अपने आप ने सौभाग्यवान समझा इस चीज थी यार। मेरे हिसाब तो बहुत बढ़िया पहल है यार, क्रिएटर और भी बढ़िया बढ़िया काम करने थी यह चीज प्रोत्साहित करेगी और हम फ्यूचर में लेकर और भी ज्यादा अच्छे अच्छे काम करेंगे, अच्छा अच्छा कंटेंट देंगे, लोगों को कुछ सिखाने की कोशिश करेंगे। तो मन्ने बहुत बढ़िया लग रहा यार, इस अवार्ड ते भी मैं बहुत सौभाग्यवान मानूं अपने आप ने।
यानी मोटिवेशन और ज्यादा मिलेगा अंकित, ये आप कह रहे हैं। अंकित, हम जानते हैं कि आप fitness को जीवन में कितना महत्व देते हैं और इसे लेकर लोगों को चैलेंज भी देते हैं और इसीलिए खुद प्रधानमंत्री ने भी आपको मंच से सबको चैलेंज देने की अपील की।
जी।
पहले आइए थोड़ा सा देख लेते हैं कि कैसा रहा ये पल।
बताओ जरा अपना वाक्य।
राम राम भाई सारा ने।
हाँ। <laughs> बहुत बहुत बधाई।
बहुत बहुत धन्यवाद।
हम्म, सुनाइए सबको और चैलेंज भी दे दीजिए आप तो।
चैलेंज तो ये है भाई, मतलब डेली वर्कआउट करना, आप कुछ भी काम करते हो, क्योंकि नुगाया दुनिया में ढाई सुख है। पहला सुख निरोगी काया, दूसरा अच्छी नींद और आधे में आ जा और बचा और सब कुछ है। तो भाई पहला सुख निरोगी काया, तो अपनी health ही काम करो, चाहे आप कोई भी काम करते हो, थोड़ा बहुत टाइम अपने ती काटो जरूर।
बहुत बहुत बधाई।
अंकित, आपको क्या लगता है कि क्यों आपको लोगों ने इतना पसंद किया, इतना प्यार दिया?
मैडम मन्ने जो लगे है वो चीज मेरे हिसाब तो वह है, एक तो मतलब मैं जो था मैंने वो ही दिखाया और लोग उस चीज से रिलेट कर पाए कि भाई यह चीज मतलब पॉसिबल है। कुछ चीजें मतलब थोड़ी अब नॉर्मल सी दिखा दे हैं कंटेंट के चक्कर में लोग, तो मैंने जो दिखाया वो मेरा लाइफ स्टाइल था और मैंने वो प्योरेस्ट फॉर्म में दिखाया, तो लोग ज्यादा रिलेट कर पाए, तो इस मारे लोगों ने इतना ज्यादा प्यार दिया।
बिल्कुल। और अंकित, हम जानते हैं कई लोग ऐसे हैं जिन्हें हो सकता है आप नाम से याद ना हो, लेकिन जो 75 डेज चैलेंज वाले के नाम से आपको ज़रूर याद रखता है। बच्चा बच्चा, बड़े, हर वर्ग में आप उतने ही ज़्यादा पॉपुलर हो चुके हैं। आज तमाम, जैसा आपने अभी अभी बोला अंकित, तमाम आज फिल्टर्स और शो ऑफ का ज़माना है और उस दौरान आपने बिल्कुल साधारण ठाठ देसी जीवन शैली को आप सबके सामने लेकर आया, दिखाया कि कैसे बिल्कुल साधारण माहौल में भी fitness और व्यायाम को दिनचर्या का अहम हिस्सा बना के रखा जा सकता है। कैसे ये आइडिया क्लिक किया, कैसे और कहाँ से शुरुआत हुई, थोड़ा आप बताइए इसके बारे में।
मैं पहला मैडम wrestling करया करता, जो हमारी पारंपरिक wrestling और जो आपने सुना भी दंगल मूवी देखी हो बहुत सारे लोगों ने, जो मिट्टी में कुश्ती होया करे वो करया करता था। उस दौरान मेरे चोट लग गई थी, मतलब दो तीन चोट लगी गई, फिर मैंने बीच में फिर रिकवर करया, फिर लास्ट चोट मेरे 2021 में लगी थी। तो उसके बाद मैं बेड रेस्ट पर चला गया था और मैं बहुत ज्यादा मतलब अनफिट हो गया था, वेट ज्यादा पुट ऑन हो गया था। तो थोड़ा सा मैं देखने ला रहा था कि कुछ ऐसी चीज मिल जाए मैंने जिस तरह मैं अपने आप ने फिट कर लूं। तो उसमें देखते देखते कुछ ऐसी चीज मतलब 75 हार्ड आ गया मेरे सामने कि भाई यो ऐसा चैलेंज है जो आपने मेंटली भी फिट करेगा और फिजिकली भी। क्योंकि जब भी कोई प्लेयर हो या मतलब कोई भी हो, जो जो काम आप करो उस काम ने छोड़ के भी इंजरी में मैं बेड रेस्ट पे था, तो उस टाइम पे जो मेंटल सिचुएशन हो ना वो बहुत ज्यादा डाउन हो जा, आदमी बहुत मोरल वैल्यू बहुत ज्यादा डाउन हो जा कि कुछ नहीं कर सकता, जिंदगी खत्म होगी। तो वो मेंटल fitness चैलेंज लेके मैंने थोड़ा सा वो चैलेंज थोड़ा है तो वो अमेरिकन, पर मैंने वो अपने देसी अंदाज में करया कि भाई इन चीजा ने, क्योंकि fitness का थोड़ा सा एक दिखा रखा कि आपने उसकी हर चीज मतलब छह सात मील खाने पड़ेंगे, आपने महंगे इक्विपमेंट होने चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, तो वो बाउंड्रीज तोड़नी थी यार। गांव में पहला तो ऐसा माहौल हुआ है fitness का, हाँ दिखाते बहुत कम लोग हैं, पर ठीक है मैंने वह चीज दिखाई कि भाई उस चीज तय और लोग भी सीखे। क्योंकि बहुत सारे लोग आगे एक प्रॉब्लम हुआ, वो उनका कहते हमारे थोड़ा टाइम को नहीं, मैं बारह घंटे की जॉब कर रहा था उस टाइम पे, मैं चैलेंज कर रहा था मैंने, और मैं दो टाइम वर्कआउट भी कर रहा था। तो बस पर्पस तो ये था दिखाने का कि भाई आप अगर कोई काम भी करो हो तो जब भी आप अपनी fitness पे ध्यान दे सको हो, क्योंकि fitness बहुत जरूरी है जीवन में। और आप जरूरी नहीं है उस ती आपने कितना बाहर जाना पड़े, आप कितने भी रह के कुछ भी कर सको, या चीज दिखाने थी मन थोड़ा सा फिर अपना जो नेचुरल वे में जो भी अपना देसी स्टाइल था उसमें मैंने वो सारा डॉक्यूमेंट कराया और लोगों ने बहुत ज्यादा पसंद आया।
बिल्कुल, अभी आपने जो मेंटल health की बात की, अ, अंकित, और आपने कहा भी कि आप, अ, को चोट लग गई थी, अ, उस दौरान किस तरह से आप व्यायाम नहीं कर पा रहे थे, लेकिन आपने हार नहीं मानी। जो आपका चैलेंज है वो हमने देखा है कि मानसिक जो स्वास्थ्य है, मेंटल health, अ, उस पर और डिसिप्लिन पर बहुत ज़्यादा, अ, केंद्रित है कहीं ना कहीं। fitness को लेकर जागरूकता आज कितनी ज़्यादा ज़रूरी है, खासकर युवाओं के बीच में? और जैसा मैंने कहा, फिजिकली फिट रहने पर तो जोर देते ही है, मेंटल fitness को भी उतना ही ज़रूरी मानते हैं, साथ ही जो spirituality है यानी आध्यात्मिकता को भी आप उतनी अहमियत देते हैं। आप, आप, आपका दिन की शुरुआत या फिर हम, अ, अ, पूरा दिन पूरा नहीं होता जब तक आप आध्यात्मिकता को कहीं ना कहीं उससे जोड़ नहीं देते।
मैडम मेरा जो मानना ये है, जो माइंड सेट है ना वो अध्यात्म के लाए ज्यादा इम्प्रूव हो सके। आदमी मेरे हिसाब से बहुत स्ट्रेस फ्री जीवन जी सका अगर वो अध्यात्म ने अपने साथ लेके चलेगा। थोड़ा सा मिथ है india में कि भाई अध्यात्म, पाठ पूजा ये सब है बुढ़ापे की चीजें, बुढ़ापे में करेंगे। अगर आप इन चीजों ने शुरू से लेके चलोगे तो आपने मेरे हिसाब से ना तो कदे ये डिप्रेशन और ये एंजाइटी वेंजाइटी कुछ भी नहीं बनेगी।
हम्म।
अगर आप अपने जीवन में एक मेन हिस्से में लेके चलोगे ना, इस चीज ने भी इक्वालिटी में लेके चलोगे, क्योंकि अगर आपकी बॉडी फिट है, अगर आप मेंटली उतना स्ट्रोंग नहीं है तो उस फिट बॉडी का भी कोई फायदा नहीं है। क्योंकि सबसे पहला मेंटल स्ट्रेंथ बहुत जरूरी है, मेंटली फिट होना बहुत जरूरी है, क्योंकि हर चीज में आपने दिमाग ते काम लेना पड़ेगा। अगर दिमाग सही नहीं है तो बॉडी कितनी भी बना लो कोई फर्क नहीं पड़ता। दोनों चीजों का मेल जोल बना के चलना पड़ा है।
बिल्कुल। और अंकित, बार बार आप fitness challenge की जो आपने बात की और जैसा हम कह रहे हैं कि spirituality और मेंटल health को उतना जोर दिया, हम जानते हैं कि शहरों में तो इसके बारे में फिर भी बात होती है, गांव में जैसे आपने कहा कि कोई बोलता भी नहीं है, कोई दिखाता भी नहीं, कोई जाहिर भी नहीं करता। अब आपको क्या लग रहा है जो सोशल मीडिया है उसका किस तरह का इम्पैक्ट पड़ रहा है, और खासकर जो सोसाइटी और जो ग्रामीण माहौल है, गांव के जो युवा हैं, उन पर किस तरह का असर पड़ा है अब?
आप मतलब कोई भी चीज करना चाहो तो आप उसने अगर नेक नियत तक करोगे, साफ दिल तक करोगे, तो वह आपने सक्सेस के उस लेवल तक लेके जा सका जो आपने खुद भी नहीं सोची होगी। पर मेन उसमें जो कंडीशन है वो है पेशेंस, पेशेंस होनी चाहिए। क्योंकि मैं जब करया करता ये सब चीज, चलो वीडियो वगैरह मैंने गेम के बाद स्टार्ट करी थी, पर फिर भी थोड़ा सा इन मतलब लोग नु माने कि ये चीज के है भाई, इन तो कुछ नहीं होता, अपनी काम धंधा देखो, सरकारी जॉब करो। तो मेरे हिसाब से ये भी एक करियर ऑप्शन हो सके है अगर आप अच्छी तरह से यूटिलाइज करो इस चीज ते, मतलब बहुत सारे लोगों की मदद भी कर सके हैं।
और थोड़ा सा इन चीज़ों ते एक अवेयरनेस भी आई है, क्योंकि पहला तो थी पर थोड़ी सी बीच में haryana में भी थोड़ी सी दिक्कत होने लगी थी, थोड़े बहुत नशे वगैरह आपने पंजाब में भी सुनी होगी, बहुत एक मूवी बनी थी उड़ता पंजाब, तो उन चीज़ों में भी कमी आई, नशे पते लोग वर्कआउट करने लग रहे, उनकी वीडियो शेयर करने लग रहे, तो बहुत अच्छी बात है। मैंने तो बहुत बढ़िया लगे अगर कि भाई कोई भी अगर वर्कआउट करने लग रहा है, बेशक वो वीडियो बनाने की करता हो, पर अगर वो वर्कआउट कर रहा है तो अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ चेंज ले आ रहा है। तो वर्कआउट ने लेकर बहुत ज्यादा चेंज आए हैं।
हम्म।
और जब मैंने चैलेंज करा था, मैंने उसमें भागवत गीता में पाठ करया करता, तो जब मैंने उस टाइम पे वह चीज पीक पे थी तो बहुत सारे लोग देखे मैंने जो भागवत गीता का पाठ करया करते, तो उस चीज ते मैंने बहुत अच्छा लगा कि भाई मेरे तो इंस्पायर होकर कुछ भी मेरी वीडियो देख के कुछ भी देख के अगर 10 बंदे भी भागवत गीता पाठ करने लग रहे हैं तो वे अपनी जिंदगी में कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट करने लग रहे हैं।
बिल्कुल, और जब लोग वेट करते हैं कि फैंसी जिम, जब जिम ज्वाइन करेंगे या आजकल हम देखते हैं प्रोटीन शेक, सप्लीमेंट्स, ये सब चीज़ें ही एक आपको अच्छी बॉडी दे सकती हैं। और कहीं ना कहीं आपने जो बेसिक्स से जुड़े रहने की बात कही है कि जो हमारे बेसिक्स हैं, आपने कुश्ती की बात की, पहलवानी आप करते रहे हैं, तमाम आप जिस तरह से मिट्टी में जाकर वर्कआउट करते हैं, जिस तरह से आप दौड़ते हैं और देसी अंदाज जो आपको आपका है कहीं ना कहीं व्यायाम करने का, वो भी कहीं ना कहीं बहुत बड़ा बदलाव कहीं ना मानसिकता में लेकर आया है गांव के लोगों में।
जी। गांव गांव के नहीं, इस चीज में तो मैडम शहर के लोगों में भी आया, क्योंकि ये जब मैं अवार्ड वाले दिन मैं जब होटल तक लिखड़ा था तो मैंने उधर पार्क में देखे लोग जो हमें एक्सरसाइज किया करे, सपाटे क्या करे जिन्हें, वो लोग करने ला रहे थे दिल्ली के मेन इलाके में, तो कुछ ना कुछ तो इम्पैक्ट पड़ने लग रहा।
हाँ, हाँ।
गांव में तो ये चीज पहले थी, थोड़ी सी डाउन स्केल पर थी, मतलब उसमें थोड़ा सा अप मिल गया, पर यह चीज मतलब प्रॉपर शहर तक पहुंची है, पूरे india तक पहुंची है।
बिल्कुल। हम्म।
लोग इन चीजों ने प्रायोरिटी देने लगे कि मॉडर्नाइजेशन के अलावा हमारा जो पुरानी सभ्यता वाली चीज है वे भी हमने लेकर चलनी पड़ेंगी, जब भी जाके एक बढ़िया तालमेल बैठ सके हैं, वो चाहे मेंटल health का हो या fitness का हो।
एक और बात है, आप अक्टूबर में हमने देखा आप प्रधानमंत्री narendra Modi के साथ आप स्वच्छता अभियान का भी हिस्सा बने। स्वच्छता को लेकर आपका क्या मैसेज है और स्वच्छता कैसे एक तरह से स्वास्थ्य के लिए, सेहत के लिए एक ज़रूरी पहलू है?
मैडम स्वास्थ्य के लिए वो सबसे पहली चीज तो हमारा एनवायरनमेंट ही होगा। अगर एनवायरनमेंट अच्छा होगा तब भी हम ऑक्सीजन लेवल, ऑक्सीजन अच्छी तरह जाओगी, ऑक्सीजन लेवल अच्छे होंगे जब भी, मतलब मेन जो है वातावरण तो है, अगर वातावरण अच्छा नहीं होगा तो भाई स्वास्थ्य भी अच्छा नहीं हो सकता। तो स्वास्थ्य और वातावरण का तो एक है यार, वातावरण तो जब भी अच्छा होगा जब हम साफ सफाई रखेंगे, हर चीज का ध्यान रखेंगे, गंदगी ना फैलाएंगे, तो इन दोनों का तो एक मेल है, दोनों एक साथ साथ चलेंगे। ये नहीं है कि आप गंदगी में हो, आप गलत मतलब गंदा भोजन खा रहे हो, तो उन चीजों तो ना तो स्वास्थ्य बने, और अगर स्वास्थ्य बनाना तो साफ सुथरा रहना पड़ेगा और साफ सुथरा खाना पड़ेगा और गंदगी तो दूर रहना पड़ेगा, गंदगी फैलानी भी नहीं है। और जो दिखे उसने साफ करो गंदगी ने।
बिल्कुल। और जो प्रधानमंत्री narendra Modi के साथ साथ स्वच्छता के लिए श्रमदान कार्यक्रम में आपने हिस्सा लिया था, आइए एक छोटी सी क्लिप उसकी हम देख लेते हैं।
fitness के लिए आप इतनी मेहनत करते हैं, उसमें ये स्वच्छता अभियान कैसे मदद करेगा?
वातावरण को स्वस्थ रखना तो हमारा कर्तव्य है, वो स्वस्थ तभी हम स्वस्थ हैं।
हाँ, तुम्हारे sonepat में गांवों में कैसा है लोगों का स्वच्छता का में विश्वास कैसा है?
अब थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं हाँ स्वच्छता की तरफ।
मूड मूड बना है।
हाँ
अंकित, आप फिजिकल एक्टिविटी के लिए कितना समय देते हैं डेली?
सर, दिन में चार से पाँच घंटे। आपको भी देख के थोड़ा सा मोटिवेट होते हैं कि आप भी इतनी एक्सरसाइज करते हो।
मैं ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं करता, लेकिन रोजमर्रा की जिंदगी के लिए जितना चाहिए, लेकिन मैं डिसिप्लिन फॉलो करता हूँ। दो चीज़ों में मेरा अभी डिसिप्लिन नहीं आ रहा है, एक खाने का टाइमिंग और दूसरा सोने के लिए थोड़ा मुझे समय देना चाहिए, वो मैं दे नहीं पा रहा हूँ।
माँ देश को सुलाने के लिए आपको जागना पड़ता है।
<laughs> आपने ये जो सोशल मीडिया का कैसे पॉजिटिव उपयोग होता है, ये परफेक्ट एग्जाम्पल आपने दिया है।
जी सर, जी सर,
और मैंने देखा है कि आपके कारण काफ़ी नौजवान भी जो हैं और जो बड़ी-बड़ी जिम में जाने वाले लोग थे, वे भी अब तो आप वाली चीज़ों को फॉलो करते हैं।
जी सर,
मैंने एक बार एक सोशल मीडिया पोस्ट देखा था, किसी बच्ची ने मेरी माँ का जिम ऐसा करके वीडियो रखा था और उसमें मेरी माँ सुबह से शाम जो काम कर रही है, चक्की चलाती है वो भी उसका जिम है, कपड़े धोती है वो भी उसका जिम है, इतना इफेक्टिव बनाया था।
जी। अब आपसे मिलने का सपना था वो पूरा हो गया, देख लो सर। जी ट्वेंटी वाला सम्मेलन देखा, मतलब वो व्यवस्था देख कर, मतलब वो सब india में होते हुए देख कर, मतलब हर भारतीय ने बहुत गर्व होया इस चीज़ पे कि भाई।
हाँ, आपने देखा होगा ये जो Bharat मंडपम बना है उसमें भी एक पूरा दीवार हमने योगा का बनाया है और वहाँ भी क्यूआर कोड लगाया है कि कोई उसको मोबाइल पे ले लेगा तो उसको उस आसन का क्या फ़ायदा होता है, कैसे करना है, उसका पूरा डिटेल मिल जाता है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, देखा। हम्म, और आपने जो स्पोर्ट्स के लिए किया है, जो मैं खुद स्पोर्ट्स पर्सन था, इंजरी के मारे थोड़ा सा दूर हूँ स्पोर्ट्स से, पर मतलब देखा करते कि आप जब मेडल आया था खुद पर्सनली फ़ोन कराया करते प्लेयर के पास, और आपने फिट india जैसी मुहिम चलाई, खेलो india, तो उस ते खिलाड़ियों ने बहुत ज़्यादा प्रोत्साहन मिलने लग रहा है।
हाँ, हम्म, हाँ हाँ, हम्म। आपका ये जो 75 day challenge है उसमें क्या करते हैं आप?
उसमें पांच रूल फॉलो करनी होया करे।
हम्म,
एक तो दो टाइम वर्कआउट हो उसमें, हाँ दो टाइम होना चाहिए, अलग अलग होना चाहिए, एक इंडोर हो एक आउटडोर हो, दोनों आउटडोर हो तो जब भी कोई दिक्कत नहीं है।
दो टाइम होना चाहिए बस। हम्म, हम्म, हम्म,
दूसरा चार लीटर पानी, एक बुक पढ़नी है दस पेज कोई भी बुक हो, उसमें मैं अपने पुराण पढ़ने लग रहा हूँ।
अच्छा,
पहले श्रीमद् भागवत गीता पढ़ी थी, अब शिव पुराण पढ़ने लग रहा हूँ।
हाँ, हाँ,
और चौथा रूल है उसका स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो करनी है।
हाँ,
और चौथा बनी एक सेल्फी लेनी है, प्रोग्रेशन प्रोग्रेस ट्रैक करनी थी।
हम्म। नहीं, अच्छा है, इसका लिए एक स्वच्छता का संदेश, क्योंकि मैंने देखा है कि धीरे धीरे देश में स्वच्छता के लिए सबकी रुचि बन रही है। परिवार में छोटे बच्चे भी अपने दादा को कहते हैं गंदा मत करो, तो एक अच्छा वातावरण से भी। चलिए अंकित, बहुत बढ़िया काम कर रहे हो आप, <laughs> बहुत आगे बढ़िए।
तो अंकित, हमने जो स्वच्छता के लिए श्रमदान कार्यक्रम है, इसमें भी आपने लोगों को एक अच्छा मैसेज दिया था। प्रधानमंत्री narendra Modi लगातार स्वच्छता को लेकर जोर देते आए हैं। आपको लग रहा है स्वच्छता भी एक ऐसा पहलू है जिसमें आज के युवाओं में, उनकी मानसिकता में, उनकी सोच में काफी बड़ा बदलाव आ गया है देश में, आप मानते हैं?
स्वच्छ अभियान है जब ये प्रधानमंत्री जी ने चलाया था उसके बाद तो थोड़ा सा और ज्यादा ध्यान रखा जाने लग गया, क्योंकि पहला जो करे गांव देहात में तो ये थोड़ा सा ऐसा था कि हाथ नहीं धोया करते खाने से पहला, तभी भी बच्चे ज्यादा देखे इन चीजा ने, वे इन चीजा ने समझा तभी अपने बड़े तभी कह दे कि भाई ऐसे नहीं करना, आपने हाथ धो खाना खाना भी, क्योंकि जो हमारे बड़े बूढ़े वो तो इतने पढ़े लिखे है नहीं, वो इन चीजा पर ध्यान नहीं दिया करते। तो अब वो लोग भी इन चीजा पर ध्यान दे रहे हैं। और पहला कूड़ा उठाते हैं लोग शर्म मान्या करते, पर आजकल जो आदमी सफाई कर रहा है वो गर्व की बात है। और मैं खुद यह बात कहूँ भाई, अगर आप सफाई कर रहे हो तो बहुत गर्व की बात है, आपने देश पे ही कुछ करने लग रहे हो। तो यह चीज का फर्क आया। पहला लोग नु माने करते कि हम क्यों कूड़ा उठावें, अब लोग उस चीज में थोड़ा सा कर रहे हैं कि भाई हाँ कूड़ा नहीं फैलाना है और कुछ पड़ा हो तो वो खुद भी उठा दे हैं। तो बहुत ज्यादा फर्क आया है स्वच्छता लेकर।
बिल्कुल। और अंकित, मैं थोड़ा सा जानना चाहूँगी, तमाम ऐसे युवा हैं और आज के समय में हम देख रहे हैं सिर्फ युवा ही नहीं बल्कि किसी भी उम्र के लोग हैं जो चाहते हैं कि वो भी influencer बने, वो अपने काम को भी सामने लाना चाहते हैं, लोगों के बीच आना चाहते हैं सोशल मीडिया के ज़रिए। उन्हें आप किस तरह का मैसेज देना चाहेंगे और कैसे आपको लगता है कि जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, जो सोशल मीडिया एक टूल है, इसके ज़रिए लोग पॉजिटिव और प्रोडक्टिव डायरेक्शन की तरफ कहीं ना कहीं सकारात्मक मानसिकता की तरफ जोड़ा जा सकता है और एक अच्छा माहौल समाज में दिया जा सकता है?
जी अच्छा तो अगर आप करोगे टाइम तो लगेगा, पर मेरे हिसाब से अगर आप बहुत एक नेक नियत तक काम करोगे, influencer बनना कोई बड़ी बात नहीं है, पर अगर आप किसी ने देख के influencer बनना चाहो तो वो गलत बात है। उसका आप किसी और काम ती बन रहे हो तो सबसे पहले तो आपने अपनी योग्यता पहचाननी चाहिए कि आप किस चीज के लिए बने हुए हो। खाली दूसरे ने देख के वह चीज ट्राई मत करो कि उसने यो करे तो मैं भी वो कर लूंगा। हाँ, अगर आपने नो लागे कि आप इस चीज ती बन रहे हो, मन्ने fitness है, मैंने fitness मन्ने ना तो कोई काम लगता, मन्ने इस चीज में मजा आवे है और उसमें रिकॉर्ड डालने में मन्ने तो कोई दिक्कत होती नहीं है, ना मन्ने कोई प्रॉब्लम होती कि मैं काम की तरह ट्रीट करूँ, क्योंकि मेरा ये लाइफ स्टाइल है, मेरा पैशन है वर्कआउट करना। मैं जॉब करूँ था, मैं कुछ भी करूँ था, पर मेरा वर्कआउट इसी इंटेंसिटी ते पिछले 10-12 साल तक चल आ रहा है। तो यह चीज मेरा पैशन है। अगर आपका भी कोई पैशन है तो आप उसने फॉलो कर सको हो, पर हाँ वही बात है, बस प्योर मन तो होनी चाहिए और उसका कोई एक्सपेक्टेशन ना रख अगर आप करोगे ना उस चीज ने, आप बढ़िया बढ़िया चीज डिलीवर करोगे, ना कि किसी चीज ने देख के किसी ने ट्रोल करने लगे, या आजकल बहुत सारी कंट्रोवर्सी वगैरह हो रही है खाली फ़ॉलोअर्स बढ़ाने की, तो उन चीजों में ना जाकर आप एक अच्छे वे में जा सको हो। और अच्छे वे में आप जाओगे ना तो हर आदमी आपने रिकॉग्नाइज करेगा, आपने शाबाशी देगा। तो मेरा तो ये मैसेज है, आप पहला तो अपनी योग्यता देखो भाई, आप किस चीज की बन रही हो, वो चीज तो आपने सोचनी पड़ेगी, उसके बाद आप कुछ क्रिएट कर सको हो। अगर आप किसी ने देख के कुछ करोगे तो वो होता है मेरे हिसाब से तो सबसे बड़ी गलती होगी।
मैं आखिर में अंकित एक चीज़ और समझना चाहूँगी, आपने ज़िंदगी में काफ़ी संघर्ष झेला है, आप बहुत ही साधारण परिवार से आते हैं, तमाम ऐसे लोग हैं जो हो सकता है चकाचौंध वाली सफलता या हर एक की नज़र में आने वाली सफलता हर बार ये मिल ही जाए ये ज़रूरी भी नहीं है। ऐसे में कैसे अपने आप को मेंटली स्ट्रांग रखना है, उसे कैसे स्वीकारना है, इसके लिए आपका क्या मैसेज है?
मैडम देखो, सफलता ने लोग जो आके है ना वो पीछे यार नंबर ताक कर लग रहे आज की डेट में, है ना।
हम्म।
पर आप कुछ भी अचीव कर लो, कुछ भी कर लो, एक मतलब धनमाया का तो कोई अंत है को ना, वो तो हमेशा रहोगी। तो मेरे हिसाब से सबसे पहला तो सेटिस्फेक्शन डेवलप करनी पड़ेगी इंसान ने, और पेशेंस होनी चाहिए। तो ये तो चीज आती जाती रहूंगी मेरे हिसाब से। मेंटली आपने स्ट्रोंग ये चीज रख सकते, अपने रूट्स तो जुड़े रहोगे ना जब तक आप, जब तक आप मेरे हिसाब से मेंटली बहुत ज्यादा स्ट्रोंग रहोगे और हर चीज ने झेल लोगे, कोई बात ना, अप डाउन कोई भी चीज आओ आप हर चीज ने झेल लोगे। अगर आप चकाचौंध वाली दुनिया में जान लग जाओगे अपने रूट्स ने छोड़ गए, क्योंकि मैं गांव में रहूं, मैं आज भी गांव में ही हूँ। बहुत सारे लोग हैं जो उनका मुंबई शिफ्ट हो जाए, उड़े हो जाए, तो भाई मतलब मैं चाहूँ मेरा मन भी नहीं लगा, मैंने काम हो जाए मैं मुंबई भी चले जाऊँ। पर मेरा जो मानना ये हो, अगर आपने ठीक ढंग से रहना है तो आप अपने रूट्स से जुड़े रहो सबसे पहला। हाँ काम है, काम भी करो जो आपने काम मिले, पर मेन चीज यह है रूट्स तो जुड़े रहोगे तो आप मेंटली भी ठीक रहोगे और अपने परिवार की गल्ला रहोगे, परिवार खुश रहना और मन में शांति रहना सबसे बड़ी सफलता है। बस मेरा तो ये है भाई, रूट्स तो जुड़े रहो, रूट्स से मत टूटो। चकाचौंध वाली दुनिया ये वो सब दिखावा छलावा है, ये थोड़े दिन के सुख है भाई, ज्यादा दिन ना टिकते।